Good evening, everyone, and welcome to the orientation session for FR for December 2023 exam. क्यों होता है orientation? So that you all can understand the system of our classes. मैं कैसे पढ़ाऊंगी, हम कैसे पूरे क्वार्टर पढ़ाई करेंगे, कैसे पूरे पेपर की तैयारी करेंगे, वो सारी चीजें आज ओरिएंटेशन सेशन में डिस्कस होंगी, क्लैरिफाई की जाएंगी। तो सबसे पहली चीज तो ये, एफआर की बुक मैं कौन सी प्रेफर करती हूँ, that is Kaplan. तो कैप्लन की आपको एग्जाम किट और स्टडी टेक्स्ट दोनों लेनी है क्या? मैं बोलूंगी अगर तुम्हें एक साल पुरानी भी मिल जाती है चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है, because मेरे पास नई बुक है तो इसमें जो जो भी नए क्वेश्चंस ऐड हुए हैं वो मैंने अदरवाइज भी तुम्हें कराने हैं, तो वो क्लासेस में हो जाएंगे। अगर आपको पुरानी बुक भी किसी से मिलती है you can take that, that's absolutely okay. अब एफआर में आपके पास कंटेंट क्या है? सिलेबस लंबा है, हाँ। एफआर का टोटल सिलेबस 22 चैप्टर्स का है। चैप्टर नंबर 1 से 22, चैप्टर नंबर 23, 24, 25, 26, ये चैप्टर्स नहीं है जो तुम्हें पढ़ने की जरूरत पड़े। So these are not chapters, this is simply कि भाई क्या स्किल चाहिए तुम्हें एफआर का पेपर क्लियर करने के लिए। ये दोनों आपके कुछ क्वेश्चंस, सैंपल क्वेश्चंस हैं, पेपर्स हैं, और लास्ट है आपका रेफरेंसेस जिसका आपको कुछ नहीं करना। सो बेसिकली है क्या, आपके पास 22 चैप्टर्स का टारगेट है जो आपको कंप्लीट करना है दिसंबर एग्जाम के लिए। सिलेबस बहुत भारी है, लेकिन अभी अपन चलते हैं इसको आगे देखने के लिए। एलएमएस के थ्रू हमारी क्लासेस होती है, मतलब कि लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम जो हमारा है उसके थ्रू आपको क्लासेस मिलेंगी। उसको भी मैं आपको समझाऊंगी कि एग्जैक्टली उसको कैसे एक्सेस करना है, उसमें क्या-क्या मटेरियल है। लेकिन पहले एक बार तुम्हें ये दिखा दूं कि ये सारा का सारा कवरेज आपको मिलेगा क्या। ये जो राइट में अभी ये स्क्रीनशॉट आ रहा है जिसमें लिखा हुआ है लाइव सेशंस, ये एलएमएस की ही पिक्चर है। यानी कि हमारे जो क्लासेस का फोल्डर है हमारी वेबसाइट पे, उसमें क्या-क्या है ये उसी का ही एक स्क्रीनशॉट लिया हुआ है। है तो बहुत कुछ, उससे भी मिलाऊंगी आपको अभी, लेकिन इन चैप्टर्स में ये कवर्ड है कि नहीं है वो दिखाने के लिए यहाँ पे आपको ये पिक्चर दिखा रही हूँ। तो सबसे पहली चीज इंट्रोडक्शन चैप्टर 1 आपको मिलेगा लाइव सेशन में, क्योंकि ये लेटेस्ट जो भी लाइव बैच हुआ होगा उसमें मैंने ये कराया है, जून में हुआ है बेसिकली। तो जो जून 2023 में मैंने लाइव बैच लिया था, आपको क्लासेस उसी की मिल रही है। लेकिन एफआर पिछले 2 साल से चेंज हुआ नहीं है वैसे तो मैं बता दूं। नेक्स्ट चैप्टर 2 है, फिर चैप्टर 3 और 4 आपको मिलता है। अब चैप्टर 5 आपको यहाँ गायब मिलेगा, तो एक बार साइड में लिख लेती हूँ कि चैप्टर 5 यहाँ से गायब है, तो कोई बात नहीं, आगे देखते हैं। चैप्टर 5 के बाद में 6 और 7 भी नहीं दिख रहे हैं, ओके हटा देते हैं इनको भी एक बार। चैप्टर 8 दिख रहा है, चैप्टर 9 दिख रहा है, chapter 10 is here, chapter 11, 12, 13।
Fourteenth cash flow statement, chapter number fifteen, fifteen गायब है, ओके। उसके बाद में आते हैं आपके पास कंसोलिडेशन वाले चैप्टर्स। अच्छा सॉरी, फिफ्टींथ वाज आईएएस और cash flow is chapter number sixteenth, तो फिफ्टींथ गायब है, हाँ ठीक है। Cash flow is your sixteenth, fourteenth भी नहीं दिख रहा, राइट, फोर्टींथ भी नहीं दिख रहा, तो फोर्टींथ भी देखते हैं। उसके बाद में सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ये सब के सब कंसोलिडेशन है। Consolidation, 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 associates, associates ये रहा, ग्रुप डिस्पोजल ये रहा। तो ये जो लास्ट के सेशन 15 से लेकर सेशन 19 तक का जो भी पोर्शन है वो कंसोलिडेशन का है। अब इसमें एक लास्ट 22 चैप्टर और रहता है, ये रहा 22। तो अभी अपने को मिसिंग कौन से कौन से मिले? 5 मिसिंग है, 6 मिसिंग है, 7 मिसिंग है, 14 और 15 मिसिंग है, ठीक है। इनको ढूंढते हैं। 14 15 देख लेना, कहीं मैं बोलते हुए स्किप तो नहीं कर गई, नहीं कर गई। तो ये चैप्टर्स क्या तुम्हें खुद करने हैं? नहीं, ये मेरे प्री रिकॉर्डेड कंटेंट में आपको मिलेंगे। ये वो वाले चैप्टर्स है जो मैंने पहले से ही रिकॉर्ड करके डाल रखे हैं। क्यों? क्योंकि जब भी लाइव बैच चलता है ना तो सिलेबस 60 आवर्स में कंप्लीट करना पड़ता है, बहुत मुश्किल हो जाता है वो करना, क्योंकि ऑनलाइन क्लास में बच्चा 3 घंटे ही पढ़ सकता है, उससे ज्यादा तो उसको पढ़ाया भी नहीं जा सकता। इसलिए मैं कुछ जो इजी इजी सा मैटर है ये 4-5 चैप्टर्स का, इसको मैंने ऑलरेडी रिकॉर्ड करके डाला हुआ है। तो आपको चैप्टर नंबर 5 यहाँ दिख जाता है, तो अपना 5 गायब था। Then chapter number 6, 7, 14, 15, यही थे जो पीछे से गायब थे, 5, 6, 7, 14, 15, ठीक है, प्री रिकॉर्डेड कंटेंट में। यानी कि जो एलएमएस पे क्लासेस है उसमें दो अलग-अलग सेगमेंट्स में तुम्हें चैप्टर्स मिलेंगे। एक लाइव सेशंस, यानी जो मैंने लाइव पढ़ाए होंगे लेटेस्ट बैच में, प्री रिकॉर्डेड कंटेंट जो मैंने पहले से रिकॉर्ड करके डाल रखे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि ये प्री रिकॉर्डेड कंटेंट थ्योरी वाला है जो बेहद इजी होगा, या फिर ये बोलो कि जो बहुत ही बच्चों जैसा होगा। और अगर मैं चैप्टर नंबर 6 और 7 की बात करूं, इसमें तो एसेट क्या होता है, लाइबिलिटी क्या होती है, ये सब है, गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट क्या होता है, तो उसके लिए मैंने लाइव क्लासेस वेस्ट नहीं की थी। इन चैप्टर्स को जो बिल्कुल ही इजी से थे इनको मैंने अलग से रिकॉर्ड करके डाल दिया था, ताकि लाइव क्लास में जब मैं स्टूडेंट्स के सामने बैठी हूं तो मैं मोस्ट रेलेवेंट पोर्शन पढ़ाऊं। तो इस तरह से आपको पूरे के पूरे एलएमएस पे चैप्टर्स का कवरेज पूरा मिलता है। ये मैं आपको भी खोल के भी दिखाऊंगी ये सारे के सारे, लेकिन बस वैसे अभी ट्रैक करके दिखा रही हूं कि सारे चैप्टर्स आपको कहां कहां कैसे कैसे मिलेंगे। अब इसके बाद में आते हैं हमारे जून रिजल्ट पे। So very proudly I would say कि जून में बहुत सारे बच्चे एफआर के पास हुए। ये जून के हैं।
I appreciate someone who is at 50 और समवन हु गॉट 76। पास तो पास ही होता है। तो ये पॉइंट मेरे अचीवमेंट का नहीं है, पॉइंट ये है कि FR is a very scoring paper. इसमें पास होना, अगर आपने सही स्ट्रेटेजी फॉलो करी तो पास होना इतना मुश्किल नहीं है, बस आपको तरीके से चलना है। हाँ, ये 50 और 76 का जो गैप है, इसका मैं तुम्हें डिफरेंस बताती हूँ ये क्यों आया। तो अगर मैं तुम्हें ओवरऑल अपने एफआर के स्टूडेंट्स की प्रीवियस बैचेस दिखाऊं, कुछ बच्चे ये भी थे <coughs> यानी कि एफआर में कोई 90 भी लेके आया था, कोई 88 भी लाया था। अनमोल मार्च 2022 का है ये, उस टाइम मैं बीमार पड़ी थी, मैं मार्च 22 का तो रिजल्ट ही कोलेट नहीं कर पाई थी। मार्च 22, 23, इसी साल मार्च 82, उदित 81, यानी एफआर में एटीज में मार्क्स आते हैं। 70 प्लस बहुत बच्चों के मिलते हैं, बहुत बच्चों के। ऐसा क्या रीजन है? मैं कमाल करती हूँ? नहीं, ये पेपर स्कोरिंग है। और ये पेपर स्कोरिंग इसलिए भी हो जाता है क्योंकि आप पीछे से एफआर करते आते हैं, यानी कि क्लास 11 से पढ़ रहे थे ना हम, हम क्लास 11th में जो एफआर पढ़ते हैं या फिर जो हम अकाउंटेंसी पढ़ते हैं उसका एडवांस वर्जन हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, दैट इज एफआर। ये पेपर बहुत क्रूशियल हो जाता है। और अगर मैं अपनी पास्ट जर्नीज की पिछले कुछ चार पाँच अटेम्प्ट्स की बात करूँ तो देखो, ऑन एन एवरेज सानिया 79 मार्क्स, जोत के 77 थे, विवेक बघेल 77, गीतिका वालिया 77, 70s में बहुत बच्चों के मार्क्स हैं। रमीज कल बैठा था लाइव सेशन में, 72 ही गॉट। पूर्व सेठी, इशिका, ये सब वर्किंग बच्चे हैं, सब के सब। इधर भी देखो, नमन 58 वाले भी हैं, Deepali is there, Lakshya is there, Sakshi is there. तो ये बहुत सारे बच्चे जो आपको 60s में दिख रहे हैं, 50s में दिख रहे हैं, 70s में भी दिख रहे हैं। इमाद, और ये जो आदित्य सोनी है, इसने जब ये एफआर दिया था, ये डीयू का स्टूडेंट है, ये फर्स्ट ईयर में ही दे दिया था इसने, डीयू का जो कंडीशनल एग्जेम्पशन का प्रोविजन होता है उसके अंडर। अब तो इसकी एसीसीए कंप्लीट होने वाली है। मनिका, वंश, राहुल, तो ये, ये सारे के सारे बच्चे इसलिए भी एफआर को अच्छे से टारगेट कर पाए क्योंकि इन सबने वाकई में सीरियसली इस पूरी फैसिलिटी का फायदा उठाया था। तो तुम सबको, जो भी लोग ओरिएंटेशन में बैठे हैं, जो ऑलरेडी रजिस्टर, रजिस्टर करा चुके हैं, वो तो बेचारे अब फंस गए। <laughs> जो नहीं फंसे, सोच लेना बेटा, बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। क्या क्या होने वाला है वो बताती हूँ, तुम्हें अंदाजा लग जाएगा कि मेहनत किस चीज में करनी है। तो एफआर के ब्लेंडेड को मैंने इक्विवेलेंट टू लाइव बनाने की कोशिश की है। कैसे? इसके प्रॉब्लम कम प्रैक्टिस सेशंस को एट सेशंस बना के, अगर हर वीक के हिसाब से देखोगे ना तो हर वीकेंड मिलेंगे अपन। ऑन एन एवरेज हर महीने में चार वीकेंड आते हैं, चार संडेज मान लो, तो eight Sundays we are going to meet, यानी कि मैं हर हफ्ते डंडा देने वाली हूं सिर पे। ये क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया, टारगेट क्यों नहीं रीच किया, इसलिए मेहनत कस के करनी है। ये प्रॉब्लम सेशंस जो लास्ट क्वार्टर से मैंने आठ करने चालू करे हैं, उसमें एक लर्निंग आई मेरी कि एफआर के बच्चे को मुझे बीच में एक और हेल्प करनी पड़ेगी, क्योंकि इन बच्चों ने इतनी प्रॉब्लम्स पूछी कि आठों के आठों सेशंस में प्रैक्टिस नहीं हो पाई, प्रॉब्लम्स ही चलती रही। मैं चाहती हूँ इसमें प्रैक्टिस भी हो। मैं तुम लोगों को लाइव बिठा के कुछ questions with in time frame करने को बोलूं और फिर जहां तुम लोग अटको वहां पे मैं हेल्प करूं। तो अब की बार वही मॉडल फॉलो करेंगे। तुम लोगों की आधी से ज्यादा प्रॉब्लम सॉल्व होंगी अब की बार व्हाट्सएप पे। कैसे? So we are introducing something new this time. आपके लिए एक ग्रुप मेंटर होगा, someone qualified to deal with your problems. Obviously तुम्हारे स्कूल, तुम्हारे बैच का ही या तुम्हारे लेवल का ही कोई बच्चा नहीं होगा, much senior. He और she will be a group mentor जो व्हाट्सएप पे आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगा। तो काफी हद तक की प्रॉब्लम्स वहां से सॉल्व हो जाएंगी, जो बची कुची होंगी वो मेरे पास आएंगी, और जो बचा हुआ टाइम होगा हमारे प्रॉब्लम सेशन का उसमें हम करेंगे क्वेश्चंस प्रैक्टिस। तो आठ प्रॉब्लम सेशंस बहुत होते हैं, उसके अलावा व्हाट्सएप का सपोर्ट बहुत होता है, उसके अलावा तुम्हें ज्यादा प्रॉब्लम्स आएंगी नहीं, फिर भी कुछ आपस में भी सॉल्व करना। अब इसमें एक चीज तुम्हें मैं पहले बता देती हूँ, I will not cheat on this. आपको व्हाट्सएप पे सपोर्ट करने वाले मेंटर्स दिन में तीन बार आंसर करेंगे। मतलब not that कि आपके तीन ही क्वेश्चंस को आंसर करेंगे। Let's suppose मैं किसी मेंटर को कहती हूँ भाई एफआर के ग्रुप में you have to answer the queries, वो इक्वल इंटरवल्स पे चेक करेगा। Let's suppose वो सबसे पहले 11 एएम पे चेक करेगा कि भाई कितनी क्वेरीज आई है, he will he will sort these queries. उसके बाद में he will come at 4 PM to sort your queries, then he will come at 8 PM to sort your queries. तो ये तीन स्लॉट्स में आपकी वो व्हाट्सएप को एड्रेस करेगा, व्हाट्सएप प्रॉब्लम्स को एड्रेस करेगा। ये मुझे आप लोगों को बताना इसलिए जरूरी है, व्हाट्सएप के मेंटर्स का मतलब ये नहीं है कि आपने रात के एक बजे मैसेज डाला और वो एक बजे जवाब देगा, वो नहीं कर पाएगा बेटा, दैट्स इम्पॉसिबल टू डू। इसलिए इसके, इसके लिए मैंने एक सिस्टम ऐसा क्रिएट किया है कि तुम्हें भी पता चले कि तुम्हारी क्वेरी का जवाब कब तक आ जाएगा।
इमीडिएट नहीं आएगा, मैं अभी बता देती हूँ, इमीडिएट नहीं आएगा। अगर तुम सोचो कि मैंने प्रॉब्लम शाम को छह बजे डाली है, यार बंदा हो सकता है कि वॉशरूम में हो, जरूरी है कि वो एग्जैक्ट छह बजे ही जवाब दे पाए, तो वो छह के छह नहीं करेगा, लेकिन उसका जो नेक्स्ट स्लॉट आएगा ना, वो उस पे आके तुम्हारी प्रॉब्लम्स को एड्रेस कर देगा। तो तुम्हें वेट करना है, एकदम से ना इम्पेशेंट होके घूमने नहीं लगना है कि मैम मेरी प्रॉब्लम का जवाब नहीं दिया ग्रुप मेंटर ने। वो दिन में तीन बार आएगा, तीनों बार में आपके जवाब दे देगा। हर टाइम व्हाट्सएप पे वो नहीं रह पाएगा, ठीक है। So this is one new introduction which we are doing, ताकि मेरे पास तुम लोगों की प्रॉब्लम्स कम से कम आए और मैं तुम लोगों को खींचने में अपना टाइम ज्यादा लगाऊं, या फिर तुम लोगों को रिवीजन कराने में, तुम लोगों से क्वेश्चंस पूछने में अपना टाइम ज्यादा लगाऊं, रादर देन मैम इस लाइन का मतलब बता दो। तो <laughs> अभी लास्ट क्वार्टर में तो मैंने ये भी प्रॉब्लम्स डील करी है कि मैम इस वर्ड का मतलब क्या होता है। तो बेटा ऐसे में अपन अपना ही नुकसान करेंगे। अपना नुकसान ऐसे करेंगे कि मैं टफ क्वेश्चंस क्लास में कराऊँगी प्रैक्टिस सेशंस में, जो तुम लोग पहले टाइम बाउंड ट्राई करोगे, फिर तुम लोगों ने गलती कहाँ करी उस पर मैं फीडबैक दूँगी। तो अपने को ये मिस नहीं करना है। This is the improvement which I want to do in my classes this quarter and which I am definitely going to do, because a group mentor will be there to help you on smaller problems. तो ये जो ठुचकी पुचकी प्रॉब्लम्स है ना, ये वो हेल्प कर देगा। उससे पहले तुम लोग आपस में भी हेल्प कर देना। अब आते हैं बाकी स्ट्रक्चर पे कि भाई क्लासेस कैसे चलेंगी, मुझे रिकॉर्डिंग्स मैं कितनी बार देख सकता हूँ। So the first thing is, आप रिकॉर्डिंग टू एंड हाफ टाइम्स देख सकते हैं। मतलब कि total duration of the course is sixty hours. सारी क्लासेस, एग्जाम किट के क्वेश्चन, सब चीजें सिक्सटी आवर्स के आसपास की हैं। आपको हम एक्सेस देते हैं वन फिफ्टी आवर्स की। वन फिफ्टी आवर्स तक तुम्हें जो देखना है देखते रहो, वन फिफ्टी आवर्स से ऊपर नहीं। अब उसका मैं कारण बता देती हूँ। जब मैंने क्लासेस फ्रीली बच्चों को अवेलेबल कराई थी, I got to know कि कुछ बच्चे सात सात आठ आठ बार एक एक चैप्टर देख रहे हैं। एक बात बताओ, दो बार देखने में एक चैप्टर समझ में नहीं आता? सात सात आठ आठ बार देख के किसका नुकसान करते हो? मेरा नहीं, अपना खुद का, अपने टाइम का। इसलिए तुम्हें डेडिकेटेडली बैठना है कि मैं अलर्ट होके बैठूँगा और एक बार में ही सुन के समझूँगा। लेकिन कई चैप्टर्स ऐसे होंगे जो एक बार से ज्यादा बार देखने पड़ेंगे, तो देखो कोई बात नहीं, डबल से भी ज्यादा की एक्सेस दे दी। इसलिए इसको टू एंड हाफ टाइम्स रखा गया है ताकि तुम लोग बहुत ज्यादा बार बार एक ही चीज को देखने में टाइम वेस्ट मत करो। देखने से पास नहीं होगे बच्चों, लिखने से होगे। प्रैक्टिस खुद करनी पड़ती है। मैथ्स ध्यान है ना अपनी टेंथ की, नाइन्थ की, तो क्या टीचर बोर्ड पे कराता था उसी को देख के प्रैक्टिस हो जाती थी? नो, प्रैक्टिस खुद करनी पड़ेगी तुम्हें।
I can teach you to swim, but ultimate swimming तुम्हें ही करनी है। इसलिए ऐसे नहीं करना है कि मैम को स्विमिंग करते हुए देखेंगे अभी तो दो महीने, फिर सीधा एग्जाम वाले दिन स्विमिंग हम करेंगे, ऐसा नहीं करना है अपने को। Am I clear on this point? What is two and a half times? Total duration is two and a half times. आपको एक चैप्टर चार बार देखना है, देखो, दूसरा एक बार ही देखना है, देखो। टोटल पूरी की पूरी access is for 150 hours. Is this clear to everyone? बताओ,
Yes ma'am.
ठीक है, ओके। अब बात करते हैं सेकेंड लेवल ऑफ सपोर्ट की। देखो, मेरे को ऐसा लगता है कि बच्चे को दो क्वार्टर का सपोर्ट तो चाहिए होता है। कैसे? वो एग्जाम देने गया, एग्जाम लॉन्च नहीं हुआ, तो नेक्स्ट क्वार्टर उसको फिर बैठना पड़ेगा, तो क्या वो वापस से बारह हजार का कोर्स खरीदेगा? नहीं, वो नहीं खरीदेगा। तो ये जो ट्वेल्व थाउजेंड की फीस है, इसमें आपको एक्सेस टू क्वार्टर्स की मिलेगी, लेकिन अगर आपको चाहिए होगी तो, मतलब अगर आप एग्जाम पास कर जाओगे तो नहीं दूँगी बिल्कुल भी, then you don't need it. ये दो क्वार्टर्स के लिए इसलिए दी गई है ताकि कुछ भी खुदा ना खास्ता कोई बात हो गई, पास नहीं हो पाए या उस दिन बीमार हो गए, पेपर ही नहीं देने गए, तो next quarter you do not land up purchasing the course again. इसी कोर्स में सेकंड क्वार्टर के लिए लो, पढ़ाई करो और एग्जाम दे दो। तीसरे क्वार्टर नहीं दूँगी क्योंकि दो क्वार्टर देख ली ना क्लासेस हो गया, इसलिए तीसरे क्वार्टर की जरूरत नहीं है। So be cautious with that कि मैम तीसरे क्वार्टर भी दे दो, फिर तो तुम देखते ही रह जाओगे यार। अब बात करते हैं रूटीन टेस्ट पे। तो आप जो पढ़ेंगे उसके एमसीक्यू बेस्ड रूटीन टेस्ट होंगे, वो कितने होंगे? पांच। मैं आपको अभी दिखाऊँगी एलएमएस पे कि पाँच है, और ये यूट्यूब पे जाएगी पूरी वीडियो, तो चीटिंग नहीं कर सकती हूं मैं बिल्कुल भी <laughs> और तुम बच नहीं सकते हो, तो पाँच के पाँच देने पड़ेंगे। फिर होते हैं सेक्शन सी के टेस्ट। तो सेक्शन सी क्या होता है एफआर में, जो एग्जामिनर इवेल्युएट करता है, यानी आप एक्सेल में फॉर्मूला लगाएँगे, आप आंसर कैसे लिखेंगे, वर्किंग नोट्स कैसे बनाएँगे, वो सब असेसमेंट मुझे करना रहेगा, मुझे चेक करना पड़ेगा। क्योंकि सेक्शन सी में मैंने देखा है बहुत बच्चे जो 40 मार्क्स का सेक्शन सी है उसमें गड़बड़ कर जाते हैं, चूक जाते हैं वो, तो अपने को चूकना नहीं है भाई। इसलिए मैंने जो सेक्शन सी के टेस्ट हैं वो टोटल तीन बनाए हैं ताकि पूरे सिलेबस को हम तीन एरियाज में बांट सकें। ये कौन से एरियाज होंगे अभी आगे आएँगे। तो सेक्शन सी के टेस्ट्स मुझे इवेल्युएट करने पड़ेंगे, चार पाँच दिन का टाइम मांगूँगी तुमसे उसमें, क्योंकि एफ आर बढ़ते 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 मेरे पास एटी स्टूडेंट्स का बैच हो जाता है और टेस्ट चेक करने के लिए चालीस पचास तो आते ही है। I will need four five days to check it. तो मैं ये बिल्कुल नहीं बोलूँगी तुम लोगों को कि भाई तुमने टेस्ट दिया और दो घंटे में चेक होके मिल जाएगा, नहीं मिल पाएगा। I will take four five days to check. Then comes your mock tests, two mock tests, दोनों इवेल्युएट होंगे।
आपका जो पूरा पेपर होता है वो होता है 60 मार्क्स का एमसीक्यू बेस्ड और 40 मार्क्स का ये सेक्शन सी वाला। तो ये जो सेक्शन सी वाला है ना, ये मेरे को इवेल्युएट करना पड़ेगा। दो मॉक्स होंगे, उसका भी तुम्हें शेड्यूल अभी मैं बताती हूँ कब कौन सा मॉक होगा। ये पूरा का पूरा सिस्टम आपको मिलता है 12,000 में। ये फीस भी इसलिए अनाउंस कर रही हूं, ना किसी को डिस्काउंट दिया जाएगा, ना किसी से बारह के बारह हजार सौ रुपए वसूले जाएंगे। It's strict 12, nothing more nothing less. Okay, अब आते हैं एक नई चीज पे जो मैंने लास्ट क्वार्टर से डाली थी, क्योंकि मैंने लाइव लेना बंद किया था लास्ट क्वार्टर, तो मुझे टाइम मिल गया था। अब टाइम को मैंने कैसे यूटिलाइज किया, मैंने रिवीजन शॉर्ट तैयार किया और एंड में एफआर के बच्चे, एफएम के बच्चे और पीएम के बच्चे, इन तीनों को रिवीजन करवाया। And this revision came out to be super successful. बच्चों ने जिन्होंने मॉक दिया, more than 20 students secured above 70 marks in the mocks. और बच्चों का खुद का फीडबैक था कि रिवीजन वाज वेरी हेल्पफुल। तो ये रिवीजन इस बार फिर कंटिन्यूड रहेगा। रिवीजन का टाइम तुम लोग डिसाइड करोगे एक बार पूरा कैलेंडर देखने के बाद कि रिवीजन किन किन दिन करना चाहोगे, ठीक है। अब आगे तुम लोगों को इंट्रोड्यूस कराती हूँ हमारे एलएमएस से, हमारे लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम से, जिस पे क्लासेस होती हैं। तो ये जो लेफ्ट में तुम देख रहे हो ना, यहां से स्क्रीनशॉट उठाया था मैंने उसका। अब मैं इसके लिए तुम्हें अपनी वेबसाइट पे लेके चलती हूँ। Let's take the screen off, यहां से लेके वहां चलते हैं। यहां तक मैं किसी को कहीं कोई दिक्कत है कुछ भी चीज समझने में बताइए, एनी प्रॉब्लम?
No ma'am.
चलिए, सबसे पहली चीज valueed.in हमारी वेबसाइट पे आपको जाना होगा।
No, ma'am.
ये मेरा लॉगिन है एज अ स्टूडेंट, ऐसा ही लॉगिन आपको भी मिलेगा। आप उसमें लॉगिन करेंगे और फिर आपको यहाँ पे माय कोर्सेज दिखेंगे। माय कोर्सेज पे क्लिक करते ही, ये मैं तो सब बैचेस की स्टूडेंट हूं, आपको पहुंचना है यहाँ पे। ये क्लिक करते ही ऐसा कुछ दिखेगा, मतलब हो सकता है तुम्हारा पेज अलग दिखे, ये मैंने तो लास्ट वीडियो ये खोल के देखी थी इसलिए ये दिख रही है, वरना आपको मोटा मोटा ये ऐसा दिखेगा कुछ। अब लेफ्ट साइड पे जो कंटेंट्स है, ये इस बात का प्रूफ है कि जो मैंने अभी अभी बोला है वो पिछले क्वार्टर भी दिया गया है, तो तुम लोगों को भी मिलेगा। सबसे पहले ओरिएंटेशन सेशन ये जो हो रहा है, ये सितंबर वाला यहाँ आपको दिख रहा है। आज अपना दिसंबर वाला ओरिएंटेशन हो जाएगा, दिसंबर वाला अब इस जगह पे आ जाएगा और ये हट जाएगा। इसलिए ये सितंबर वाली चीजें यहाँ से हटाई नहीं गई है ताकि आपको इसकी जगह याद रहे कि अब दिसंबर वाली चीज इसी जगह पे आएगी। आती हूं मैं प्लानर की तरफ। ये मैंने सितंबर वालों को दिया था, ऐसा ही आपको भी मिलेगा। दिख रहा है प्रैक्टिस सेशन 1, एक कैलेंडर बना के दिया हुआ है। ये कैलेंडर तुम, तुम्हारे लिए भी मैंने बना रखा है, अभी खोलूंगी उसको। ये देखो, ये जुलाई का था, ये अगस्त का था। ये मैंने कुछ डेट्स आगे पीछे एक दो बार कर दी थी क्योंकि बच्चे बोले थे कि वो अवेलेबल नहीं है, कोई कहीं नहीं था, तो उन्होंने रिक्वेस्ट करी कि मैम एक दिन आगे बढ़ा दो प्रॉब्लम सेशन, तो वो एक दो दिन आगे पीछे हो गई थी कई चीजें, बट ओवरऑल हुआ ये सब कुछ था। इसको भी अभी तुम्हें बताऊंगी क्योंकि मेरे को सुनने में आया है कई बच्चे डर रहे हैं कि जो जो मैम बोल रही है वो होता है क्या। तुम्हारा डरना वाजिब है, ठीक है जी। ये सारी चीजें, ये प्लानर है। अब प्लानर आएगा यहाँ पे दिसंबर का। ये थे वो लाइव सेशंस जिसका स्क्रीनशॉट मैंने आपसे अभी शेयर किया था। ये देखो लेफ्ट में जो दिख रहे हैं सेम ये आइटम्स है, ये क्लास रिकॉर्ड हो रही है, मैंने यहीं से उठाया था इसको। 19 सेशंस दिख रहे हैं। ये मेरी पीपीटी कहाँ गई, ये रही, दिख रहा है नाइनटीन्थ सेशन ग्रुप डिस्पोजल का। चलो उस पर देखते हैं जरा, नाइनटीन्थ ग्रुप डिस्पोजल का। ओके, ये सारे के सारे लाइव हैं जो मैंने लिए थे पिछले क्वार्टर के लिए। ये रहे, सब चलते हैं। हाँ,
Good morning everyone and welcome to chapter number 11 revenue.
Okay ma'am, ठीक है, ये देखो,
Last Good morning everyone and welcome to extras वाला सेशन जिसमें हम।
समझ गए हम। अच्छा, ये लाइव सेशन सबसे पहला आइटम है। उसके बाद में आते हैं नोट्स एंड पीपीटीज। तो तुम्हें अगर मैं एक बात बताऊं, ये जो सामने नोट्स चल रहे हैं आपके लिए ये इतने काफी है। पीपीटीज इस तरह से बनी हुई है, तुम्हें कोई चीज एक्स्ट्रा ऐड करनी हो तो आसपास में जगह होती है, उस पर ऐड कर लेना। कुछ पीपीटीज का एक फोल्डर मैंने बनाया है, कुछ पीपीटीज का नहीं, सारी पीपीटीज का एक फोल्डर है जो व्यू ओनली फोल्डर है। तुम मेट्रो में बैठे हो, ऑब्वियसली अपने नोट्स की बुकलेट साथ में तो कैरी कर नहीं रहे होगे, एलएमएस पे खोलो, यही दिख जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं बोल रही हूं कि बुकलेट, बुकलेट कहां से बनेगी, ये डाउनलोडेबल वालों से। तो ये नोट्स एंड पीपीटीज के सारे आइटम्स डाउनलोडेबल भी हैं। कैसे डाउनलोड करेंगे आप? ये ऐसे यहां से ये बटन दिखेगा, किसी भी आइटम पे क्लिक करो, ये डाउनलोड के बटन से उसको डाउनलोड करो और फिर इनका प्रिंट आउट लेके अपने लिए एक बुकलेट बनवा लो। तो सबसे पहला काम तुम्हें ये करना है, नोट्स की बुकलेट क्रिएट करनी है। हार्ड कॉपी से पढ़ना है, सॉफ्ट कॉपी से पढ़ा नहीं जाता है, मैं तुम्हें ईमानदारी से बोलूं, जहां लिखना होगा ना तुम लिख नहीं पाओगे उसमें, इसलिए हार्ड कॉपी इसकी लेनी है। ये सारे के सारे तुम्हारे पास आ जाते हैं, कंसोलिडेशन, एसोसिएट्स, ईपीएस चैप्टर 12, 13, 14, 10, 11, ये सारे के सारे आ गए। ये आपके आते हैं डाउनलोडेबल नोट्स। उसके बाद में यहाँ कुछ ये ट्रैकर दिख रहा है, ये ट्रैकर क्या है? तो ट्रैकर से तुम्हें इंट्रोड्यूस करवाती हूँ ये आइटम क्या है। तुम्हारे सामने डाउनलोड कर रही हूँ, ये डाउनलोड होके यहाँ आया, ये आया जी। अब ये ट्रैकर है क्या? तो देखो मैंने ना ट्रैकर बना रखा है एग्जाम किट के सारे क्वेश्चंस को ट्रैक करने का, मतलब कि कौन सा क्वेश्चन किस चैप्टर का है, दैट इज द ट्रैकर। मतलब कि ये क्या होता है भाई ट्रैकर? तुम्हें कैसे पता चलेगा कि तुमने चैप्टर नंबर वन कर लिया तो अब एग्जाम किट के कौन से क्वेश्चंस करने हैं? ट्रैकर से पता चलेगा। जैसे इंटेंजिबल एसेट्स का एक चैप्टर है, दिखाऊं? आ जाओ पीपीटी पे। Intangible assets chapter number three, three दिख रहा है, चैप्टर नंबर थ्री इंटेंजिबल एसेट्स। ये इंटेंजिबल एसेट्स के सारे के सारे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन से लेकर ट्वेंटी टू तक के हैं। तो ट्रैकर तुम्हें इसका भी प्रिंट आउट लेके रखना है, इससे बहुत हेल्प मिलती है। तुम एक टॉपिक कंप्लीट करोगे, ट्रैकर पे देख लो कि तुम कौन से वाले क्वेश्चंस कर सकते हो इनको देख के। मैं भी इनका एक कंसोलिडेटेड डेटा बना रही हूं कि ये वाले चैप्टर से रिलेटेड ये वाले क्वेश्चन है, ये वाले चैप्टर से रिलेटेड ये वाले क्वेश्चन है। ये ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री वाली जो बुक है ना, मतलब पिछले साल वाली, उसके बेसिस पे बनी हुई एग्जाम की ट्रैकर है, क्योंकि मेजोरिटी बच्चों के पास यही वाली बुक है। और मैं तो खुद कह रही हूँ नई बुक की जरूरत नहीं है, नई बुक मेरे पास है, मुश्किल से चार पांच क्वेश्चन ऐड हुए हुए हैं, उसके अलावा कुछ नहीं हुआ। तो पुरानी बुक अगर मिलती है ले लो, मत पैसे बर्बाद करो। ये क्या है? ये क्वेश्चन रेफरेंस है कि वो वाला question number, let's suppose question number one है, वो कहां से चालू होगा? I S sixteen property plant and equipment, ये उसके स्टार्टिंग वर्ड्स हैं। ऐसे ही क्वेश्चन नंबर टेन है, जैसे ये कहां से चालू हो रहा होगा? Tibet acquired a new office building, ऐसे चालू हो रहा होगा। तो क्वेश्चन को आइडेंटिफाई करने में भी आसानी मिलेगी। ये ट्रैकर मैंने पूरे एग्जाम किट के जितने भी चार सौ पांच सौ क्वेश्चन है उनका बना रखा है, और आगे लिखा हुआ है कि कौन सा सेक्शन ए का क्वेश्चन है, कौन सा सेक्शन बी का है। जैसे तुम्हें दिख रहा होगा कैश फ्लो के क्वेश्चंस ये हैं, ये देखो सबको ट्रैक किया हुआ है। ये सेक्शन सी के आ गए, सिंगल एंटिटी के ये हैं, कंसोलिडेशन वाले ये हैं, और ये टोटल कितने क्वेश्चंस निकल के आए? फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी थ्री। तो फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी थ्री क्वेश्चन करने हैं तुम लोगों को अभी दो महीने में, इसलिए अपने को अभी से कमर कस के पढ़ना है, और इसलिए ये ट्रैकर का भी प्रिंट आउट लेना है, इसलिए ट्रैकर भी डाउनलोडेबल बनाया गया है। अगर आपके पास और भी एक साल पुरानी बुक है तो मैंने उसका भी ट्रैकर इसमें डाला हुआ है। ये आएगा, कहां गया ट्रैकर? ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री बुक का ही है। ओह, मेरे पास पुराना भी है, मैं पुराना भी शेयर कर सकती हूँ।
मैम एफ एम में देख रहे हो?
हैं?
एफ एम में देख रहे हो?
मैं बहुत सारे बैचेस की स्टूडेंट हूँ। ये आ गया, Okay, 2022 exam kit, 2023 exam kit. अगर आपके पास 2022 वाली बुक है तो इस वाले को डाउनलोड करना, अगर 23 वाली बुक है तो इसको डाउनलोड करना, और अगर लेटेस्ट बुक है यानी 24 वाली तो भी क्वेश्चन रेफरेंस से कर लेना। वैसे मैं भी उसका एक ट्रैकर बना रही हूँ अभी, दो तीन दिन का टाइम देना, दो तीन दिन में उसका ट्रैकर भी बन जाएगा। लेकिन 90% बच्चों के पास वो वाली बुक नहीं है, कुछ अवेलेबिलिटी के चक्कर में, कुछ ठीक है यार दोस्त से पुरानी मिल गई तो that's okay, nothing is changed. अब ये प्री रिकॉर्डेड कंटेंट ये दिखाया था ना, इसका स्क्रीनशॉट मैंने, ये देखो सेम टू सेम यही आइटम्स है, ये कैसे चलते हैं ये देख लो, ये कॉन्सेप्ट आ रहा है, ये मैंने क्वेश्चन प्रैक्टिस कराई है, जैसे ये चैप्टर नंबर 14 है, ये चैप्टर नंबर 15 है, ठीक है। तो this is how these chapters will go. अब आते हैं, कई बच्चों के साथ एक प्रॉब्लम आती है कि एफआर में मुझे एक्सेल तो यूज करनी ही नहीं आती, मैंने इसलिए एक्सेल शीट्स भी यहाँ पे डाली है। अगर मैंने कोई भी क्वेश्चन क्लास में स्क्रीन पे कराया है लाइव सेशंस में से, उसकी एक्सेल शीट यहाँ डाली हुई है, तुम इस एक्सेल शीट को डाउनलोड कर सकते हो और देख सकते हो कि मैंने कैसे फॉर्मूला लगाया है, कैसे किसी चीज को प्रेजेंट किया है। जैसे तुम्हें इसकी शक्ल दिखा देती हूँ कि ये बुकलेट्स तुम्हें कहाँ हेल्प करेंगी, तुम्हें ये समझने में हेल्प करेंगे कि तुम्हारे क्वेश्चंस और वर्किंग ऐसी दिखनी चाहिए, साफ सुथरी, नीट एंड क्लीन। देखो एग्जामिनर को अगर एक अच्छी सी कॉपी दिखती है ना, वो इंप्रेस होके अच्छे नंबर देता है। अनटाइडी, समझ में नहीं आ रहा है, वर्किंग नोट इधर से भी घुस रहा है उधर से भी घुस रहा है, हमें एग्जामिनर को अनॉय नहीं करना है। तो छोटी छोटी चीजें, बहुत सारी छोटी छोटी चीजें will give you a big result, that is what we have to achieve. अब इसमें मैंने फॉर्मूलाज लगाए हैं, आप इनको देख सकते हो। जैसे ये, ये, ये कैसे लगा, इक्वल टू लग के लगा है। ये कैसे लगा, प्लस हुई है दो चीजें। तो ये मैंने जब क्लास में चलाया है तो धीरे धीरे मैंने बोला भी है कैसे प्लस करेंगे, इक्वल टू लगाएँगे, फिर इस सेल को कनेक्ट करेंगे। तो जिनको एक्सेल नहीं कर आता, तुम मेरे से आज नहीं भी पढ़ोगे, किसी और से भी पढ़ोगे, तो ये टीचर कराते हैं, ठीक है। इसलिए ये चिंता करने की जरूरत नहीं है कि मुझे एक्सेल नहीं आती है मेरा क्या होगा। तुम कहीं भी चले जाओ, किसी भी लर्निंग पार्टनर से पढ़ लो, ये आपको वो सिखा देंगे। इसलिए घबराना नहीं है। आप 15 दिन में एक्सेल यूज करो, you will get to know about it everything. तो इसमें कोई तुम्हें चिंता वाली बात नहीं दिखेगी। अब आ जाते हैं अपन, ये क्लास वर्क एक्सेल शीट्स तुम्हें मैंने बता दी। अब सबसे क्रिटिकल चीज आती है एग्जाम किट लाइब्रेरी। ये क्या है?
पिछले तीन सालों में जो भी मैंने बैचेस लिए हैं उनमें मैंने जो भी क्वेश्चन एग्जाम किट का कराया है उनको मैंने वहां से एक्सट्रैक्ट करके यहाँ डाल दिया। इसके बाद में तुम्हें ज्यादा प्रॉब्लम्स आनी नहीं चाहिए। ये देखो जितने सारे क्वेश्चंस तुम्हें दिख रहे हैं, अगर इनमें से किसी क्वेश्चन में अटक रहे हो तो ऑब्वियसली मेरे से मिलने का वेट मत करो, सीधा एग्जाम किट लाइब्रेरी खोलो और उसमें से देखो कि मैंने उस क्वेश्चन में ये चीज या ये एडजस्टमेंट कैसे कराया।
Price well. So the first
समझ गए? तो एग्जाम किट लाइब्रेरी को, लेकिन एग्जाम किट लाइब्रेरी को क्लासेस की तरह नहीं देखना है, ये तुम्हारी सहूलियत के लिए डाला गया है। ध्यान रखना, पहले क्वेश्चन खुद प्रैक्टिस करना है, उसमें अटकना है, फंसो एक बार, कोशिश करो, उसमें हाथ पैर मारो कि समझ में आए, नहीं समझ में आए तो एग्जाम किट लाइब्रेरी पे आओ। तो एग्जाम किट लाइब्रेरी आपके लिए है, इसका पर्पस मैंने आपको बता दिया। देन कम्स रूटीन टेस्ट। कितने बोले थे मैंने? पांच। ये रहे पांचों आपके सामने। सामने अगर खोलूंगी तो क्वेश्चन खुल जाएगा। <laughs> चलो जल्दी से खोल के बंद कर दूंगी। स्टार्ट क्विज, समझ गए? टोटल क्वेश्चंस इसमें पांच है। ये ऑटो चेक मोड पे है, आप इसको करेंगे हाथ के हाथ स्कोर आ जाएगा। आपने क्या गलती करी वो भी आ जाएगा, करेक्ट आंसर क्या है वो भी आ जाएगा। तो इन पांचों को हर स्टूडेंट अपने सहूलियत के हिसाब से कर सकता है। Then come section C test. कितने बोले थे मैंने? तीन। क्या ये तीन है? Test one, test two, test three, तीनों टेस्ट हैं। शक्ल दिखा दूं? आइटम इज एक्सेसिबल, ओ मैंने बंद कर रखा है अभी। आइटम इज एक्सेसिबल तुम्हारी डेट के हिसाब से ही आएगा। लास्ट बैच वालों के लिए मैंने कब खोला था इसको? अगस्त में, ट्वेंटी फोर्थ अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को खोला गया था, फिफ्टींथ सितंबर तक ये खुला था। ठीक है, ऐसे ही तुम लोगों के लिए भी खुलेगा, लेकिन चौबीस घंटे के लिए। ओके, आगे बढ़ते हैं। एफ आर प्रैक्टिस सेशंस, तो ये प्रॉब्लम सेशंस हैं जो हमने अभी बात करी, ये सितंबर वाले हैं। ये आठवां क्यों नहीं है? मैंने अपलोड नहीं किया, प्रॉब्लम किसी ने पूछी नहीं तो मैंने अपलोड ही नहीं किया। तो सितंबर वालों के जो भी प्रैक्टिस सेशंस, प्रॉब्लम सेशंस हुए थे वो इसमें मैंने डाल दिए। अब जो मैंने तुम्हें बोला था रिवीजन शॉर्ट, वो ये रहा। क्योंकि टाइम मिला तो खूब तसल्ली से बनाए मैंने ये। जैसे ये देखो,
Hello and good evening. Welcome to the revision for F for decommissioning costs. तो मुझे दस हजार डॉलर्स का लोन है, थाउजेंड, लेट्स सपोज ट्वेंटी फोर, ये बचा।
मतलब क्वेश्चंस भी डाले हैं इसमें मैंने,
तीन तरीके से हो सकता है। कैसे मेजर करें, इफेक्टिव को हटाना है, तो ये सिंपल सी चीज है।
ठीक है। ये स्टूडियो रिकॉर्डेड है, मैंने ये लाइव नहीं लिए थे, लाइव तो मैंने बच्चों को प्रैक्टिस कराई थी। ये देखो, तो ये इस तरह से प्रैक्टिस किए गए थे। उसके बाद में लाइव रिवीजन शॉर्ट, ये नीचे दिख रहा है, ये रहा लाइव रिवीजन शॉर्ट नीचे, ये ये थे जो मैंने बच्चों को लाइव करवाए थे। ये देखो छह सेशन दिख रहे हैं, यहाँ पे बच्चे प्रेजेंट थे, तो उनसे पूछना, उनसे साहित्य प्री रिकॉर्डेड में कॉन्सेप्ट है, लेकिन लाइव जो होता है वो सवाल जवाब सेशन होता है। जैसे तुम ये देखोगे ना, इसमें मैंने बच्चों को बोला था कि पहले रिवीजन की वीडियो देख के आना, फिर तुमसे क्वेश्चन मैं पूछूँगी। जैसे तुम्हें सैंपल ये दिखा देती हूँ, यहाँ पे मैंने बच्चों से पूछा था,
रिपोर्टिंग डेट पर।
हर रिपोर्टिंग डेट जाएगा, वैल्यू को भी कम करेगा।
अ, उसमें रेवेन्यू मतलब उसमें हम उसको यूज मतलब हम वर्ड मेरे को याद नहीं आ रहा उसमें क्या होता है।
या बच्चों की आवाज आ रही है बीच में?
उसी टाइम बोरोइंग कॉस्ट इनकर कर रहे हैं।
तो जो आपको ये जो पहले वाले मैंने सेशंस दिखाए ना, वो पढ़ के आने हैं, उसके बाद मैं यहाँ पे तुम्हारा बाजा मैं बजाऊँगी, मैं पूछूँगी और तुम जवाब दोगे, ठीक है। तो बेटा ये जर्नी बहुत टफ होने वाली है। उसके बाद में एक मॉक यहाँ पे है, अभी मैंने वो मॉक्स हटा लिए हैं क्योंकि वो गलती से कई बार बच्चे एक्सेस कर जाते हैं। तो ये दूसरा वाला जो मॉक है ये यहाँ पे सिर्फ इसलिए जोड़ा है क्योंकि ये जाम है, मतलब ये लॉक्ड है तो तुम खोल नहीं पाओगे <laughs> इसलिए मैंने बाकी मॉक्स इसमें हटा लिए। <laughs> आकाश सिंह बाजा बजेगा, बिल्कुल Akash, because the content is too much. मैंने लाइव ना लेके इसको इतना रिग्रेस बना दिया है कि इसको अगर तुम लोगों ने तरीके से फॉलो कर लिया, डेफिनेटली कोई चांस ही नहीं है कि तुम लोग फेल हो जाओ। ये सारा का सारा आपका सिस्टम था एलएमएस का। अब आगे बढ़ के मेरे पास पंद्रह मिनट ही रह गए, फटाफट करती हूँ, एक बार रुको। ये हमारा रिजल्ट आ गया, ये एलएमएस आ गया। अब मैं बात करती हूँ सेक्शन सी और मॉक टेस्ट्स की। हाँ मनीष, सेक्शन ए और बी उसमें दोनों है, ठीक है बिल्कुल। और रूटीन टेस्ट आप कर सकते हैं, आपके हिसाब से कभी भी कर लो, मतलब वो टारगेटेड चैप्टर्स अगर हो गए then you are good to go with section A test, section A and B test, ठीक है, वो आप कभी भी कर सकते हो। अच्छा, अब मैं तुम्हें ये चीज दिखा दूँ जो कई बच्चों को इस बात का डाउट है कि भाई पता नहीं चेक होके मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं पेपर्स। तो पहली बात तो मेरे स्टूडेंट से तुम लिंक्डइन पे पूछ सकते हो, दूसरा मैं अपना ईमेल आईडी भी खोल के दिखा देती हूँ एक बार, क्या था टेस्ट्स वाला, ये रहा।
ये दिख रहे हैं सारे। पहले आते हैं अपन F R section C test 1 पे। ये ऑटोमेटिकली आए हैं, देखो मैंने कुछ नहीं किया है, तुम्हारे सामने देख लो। वंश का आ रहा है 28 अगस्त का, हेमंत का आ रहा है 29 जुलाई का, अंशुल का आ रहा है 24 जुलाई का। तो एक बार अपन इसको खोल के देखें, दिखा दूं तुम्हें ये क्या है, मैं खुद भी देख लूं क्या है। ओके, सो वंश ने भेजा था, ma'am please find attached answers to section C mock test 1। Mock test लिख रहा है, सेक्शन सी का मॉक नहीं होता, ये टैक्स का है। अच्छा ओके, ये तो टैक्स का आया। एफ आर वालों का ढूंढते हैं सेंट में, चलो। हम्म, एफ आर, ये तो मॉक है, मॉक दिख गए देखो चेक हुए हुए, ये रहा। लक्ष्य का मॉक था 4 सितंबर का और 5 सितंबर को ही भेज दिया मैंने। अरे बाप रे, नहीं मैं ऐसा कमाल करती नहीं हूँ वैसे ज्यादातर, बट ये हो गया होगा कोई इत्तेफाक से, <laughs> तो इतना जल्दी नहीं भेजा जाता है यार, मैं तुम्हें ईमानदारी से बता रही हूँ। श्रुति का, श्रुति का एफ आर का नहीं है, पर ये तुम्हें इससे अंदाजा लग जाएगा that the papers are checked. मैं इसीलिए तुम्हें खुद बोल रही हूँ अगले दिन नहीं मिलेंगे पेपर्स। ये देखो, ये 3 सितंबर का पेपर है, ट्विंकल ने भेजा था एफ आर का, और ये आ जाता है मेरा चेक किया हुआ। चेक कैसे होता है वो दिखा देती हूँ, इसको कॉपी करके प्लीज आगे मत डाल देना कि भाई इसी को यूज करके पेपर सॉल्व कर दिया। ये देखो, ठीक है, so this is how it is checked. Twinkle ने कुछ वर्ड डॉक्यूमेंट पे भी किया था, रेशियोज वाला क्वेश्चन, ये रहा, ये रेशियोज वाला क्वेश्चन आजकल वर्ड डॉक्यूमेंट पे आता है, सो मुझे टाइम लगता है यार फिर इसको चेक करने में। ये देखो, बताना पड़ता है कि किस चीज पे क्या मिस किया है उसने, ठीक है। So it takes time to check these. Section C के टेस्ट पे आती हूँ, मॉक तो दिख रहे हैं एफ आर के, ये देखो कितने सारे हैं, F R mock, F R mock, F R mock, F R mock. Mock check कर करके ना खुद की शक्ल भी मॉक जैसी हो जाती है। F R, F R, F R, F R, F R, देख रहे हो? So they are all checked, ये सब चेक हो के आए हुए हैं, कोई सा भी ओपन करूं, ये, ये मेरा चेक किया हुआ है। तो this is my handwriting, you can link that also. अरे यार चलो कोई नहीं, किसी का क्यों देखना पर्सनल चीज। अच्छा, this is section C test 3, okay, section C उसने भेजा था निकिता ने 16 अगस्त को। I give it back in 3 days, पर मैं फिर बोल रही हूँ यार, मैं 4 से 5 दिन बोल रही हूँ, यहाँ इत्तेफाक से हो सकता है 3 दिन में मैंने चेक कर दिया हो, लेकिन 4 से 5 दिन मैक्स, उसके बाद नहीं। मतलब उसके बाद ऐसा नहीं है कि मिलेगा नहीं, मिलेगा, विद इन दिस टाइम ही मिलेगा। तो ये आपको सेक्शन सी के टेस्ट दिखेंगे।
Section C test, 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 ठीक है। तो ये टेस्ट चेक होते हैं, इसलिए प्लीज रिमेन अश्योर्ड। समीर, हम समझाएँगे उसको, डोंट वरी। आपके अकाउंट में आप जाके जो, अ, प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म है वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। और वर्ड डॉक्यूमेंट पे करना, क्योंकि अब आपको जो एनालिसिस वाला क्वेश्चन है वो वर्ड पे करने आता है, वो उस पे नहीं आता, अब एक्सेल पे नहीं कर पाते हो आप। तो ये आपके सेक्शन सी के टेस्ट और मॉक्स मैंने आपको दिखा दिए। उसके बाद में आते हैं हम next which I have to cover is your schedule. तो टन टन एफ आर का कैलेंडर ये है। <laughs> देखो घबराना नहीं, ओके। नहीं पूजा, जो रूटीन टेस्ट है अभी तुम्हें उसका जवाब मिल जाएगा, अभी सब जवाब मिल जाएगा कि उसमें क्या-क्या आएगा। ये है आपका कैलेंडर जो आप लोगों के केस में अप्लाई होगा, यानी दिसंबर वाले बच्चों के लिए अप्लाई होगा। पहला प्रैक्टिस सेशन 28 को है। सॉरी, मुझे पहला वाला, क्योंकि बहुत लंबा गैप आ जाता, इसलिए मैंने पहला वाला सेशन वर्किंग डे पे लिखा है। यस साक्षी बेटा, कैलकुलेटर लाउड होता है, नो प्रॉब्लम। थर्सडे को रखा है, तो इसकी टाइमिंग्स रात के 8:30 से 9:30 होंगी, ताकि अगर आप वर्किंग है, ऑफिस जाते हैं तो 8:30 you can attend the session. तो पहले वाला सेशन मुझे वर्किंग डे पे रखना पड़ा था, क्योंकि आज हम ओरिएंटेशन के लिए बैठे हैं, ट्वेंटी फोर्थ को हम नहीं मिल सकते प्रॉब्लम सेशन के लिए, और उसके बाद में मिलते तो it would have been very late, इसलिए मैंने इसको ट्वेंटी एट को डाल दिया। इसके नेक्स्ट डे आपका रूटीन टेस्ट है। इसका मतलब जो प्रॉब्लम सेशन 1, जहाँ तक आपको जितने चैप्टर करने थे रूटीन टेस्ट में वही चैप्टर्स आएँगे। सो इज दैट आंसर्ड? अभी किसी ने चैट बॉक्स में ये क्वेश्चन पूछा था, दैट इज आंसर्ड ना, ठीक है। आपके रूटीन टेस्ट में वही आएगा जो पिछली प्रॉब्लम क्लास तक कवर हो गया है, ओके, वही आएगा नेक्स्ट।
Yes ma'am.
अच्छा, अब आगे वाला पेज मोड़ती हूँ, ठीक है, घबराना नहीं देख के। अब तुम्हारी वीकेंड पे आ जाएँगी प्रॉब्लम क्लासेस, तो एक सैटरडे आती है, फिर कंसिस्टेंटली संडे आती है, और अक्टूबर में जम के मेहनत करने का रूटीन टेस्ट कितने हो गए, second, third, fourth. Section C का टेस्ट होगा जब आपकी प्रैक्टिस क्लास या प्रॉब्लम क्लास 3 हो जाएगी। <laughs> हाँ पूजा, वीकेंड प्लान कैंसिल। नवंबर बचे हुए 3 सेशंस जाएँगे, एक रूटीन टेस्ट जाएगा और 2 सेक्शन सी के टेस्ट जाएँगे। उसके अलावा आपका मॉक होगा ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को। ये कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट की रिक्वेस्ट पे मुझे एक आध दिन आगे पीछे करना पड़ता है, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि बच्चे ज्यादा से ज्यादा मॉक्स दें। तो अगर बहुत सारे बच्चे बोल रहे होते हैं कि मैम हम ट्वेंटी फिफ्थ को नहीं कर पा रहे हैं, ट्वेंटी सिक्स्थ को कर दें क्या, यहाँ मैं बोल रही हूँ तुम्हें, मेरा कैलेंडर डिस्टर्ब हो जाता है, तो मुझे एक आध दिन मॉक आगे पीछे करना पड़ सकता है as per the, uh, majority of the students. Then एक 60 मार्क्स का टेस्ट भी होता है जो मैंने अभी इन फैसिलिटीज में लिखा नहीं था। जो आपके 2 मॉक्स है ना, एक सेकंड मॉक जो होगा वो होगा आपको वो मिलेगा फर्स्ट ऑफ दिसंबर को, लेकिन दो मॉक्स के बीच में बच्चा खाली ना बैठा रहे, इसलिए what I have designed is one more sixty marks test जो सेक्शन ए और बी का होता है, ऑटो इवेल्युएट होके आता है। ये रखेंगे ट्वेंटी नाइन्थ को, यानी कि दोनों मॉक्स के बीच में। मॉक की डेट अगर डिस्टर्ब हुई, ये वाला टेस्ट मैं वैसे भी तुम्हारे लिए कभी के लिए भी ओपन कर देती हूँ, तुम्हें जब करना है कर लो, पर करो, क्योंकि कौन कौन टेस्ट कर रहा है एलएमएस से मेरे पास उसकी रिपोर्ट आती है। तो यहाँ पे मेरे लिए वो नजर रखना ना बहुत इजी है। और फिर मैं देखो, I am very popular on one thing, honesty plus फटकारने के लिए मेरी डांट बहुत तगड़ी पड़ती है। ये जो पुराने बच्चे हैं ये जानते हैं, तो डांट इतनी जोर की होती है कि उसके बाद में बच्चे दो तीन दिन खींच के पढ़ते हैं, उसके बाद में फिर ढीले पड़ने लगते हैं, फिर आ जाती हूँ मैं सामने लगाम खींचने। तो <laughs> डांट खानी पड़ेगी। प्लीज do not सी कि भाई यहाँ पे हमें कस्टमर्स की तरह ट्रीट किया जाएगा। No customer, you are my students. तो डांट भी खाओगे अगर पढ़ोगे नहीं तो, ठीक है। मनीष, किसकी ड्यूरेशन पूछ रहे हो थ्री आवर्स की? मॉक की थ्री आवर्स की है। सिक्सटी मार्क्स वाला टेस्ट आपको करना होगा वन एंड हाफ आवर में। Sahitya saying I am aware about it. Sahitya, डांट तुम्हें कम पड़ी है। चलो एनीवेज, अच्छा अब ये दोनों के बाद में ये तुम्हारा पूरा शेड्यूल है। Finally this is the schedule, यानी कि जो मैंने वहां पे डेट्स लिखी थी, कैलेंडर में मार्क थी, वो यहाँ पे भी लिखी हुई है। आपको टाइमिंग्स भी दिख जाएंगे यहाँ पे। जो वीकेंड्स है वो अर्ली मॉर्निंग तुम्हें फ्री कर दूंगी, फिर तुम्हें जहां जाना हो चले जाना घूमने फिरने। लाइव सेशंस में डिंकी बेटा आती हूँ, उस पर आती हूँ कि नोट्स देख रहे हो तो टाइम तो काउंट होगा, इसलिए नोट्स तुम्हें दिए हैं ना डाउनलोडेबल, तुम्हें क्यों देखने हैं नोट्स उस पे, डाउनलोड करो, बुकलेट से पढ़ो। अच्छा, ये लाइव सेशंस को थोड़ा सा इसको सम, समझना यार, इस शेड्यूल को। मैंने यहाँ पे लिखा है कि आपको चैप्टर टू, थ्री, फोर, इलेवन करके आने हैं पहली प्रॉब्लम क्लास में, यानी कि चैप्टर टू, थ्री, फोर और इलेवन, यानी कितने सेशन देखने हैं तुम्हें। प्लस मैंने इन सेशंस में ही बोला है कि ये वाले क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना, वो वाले क्वेश्चंस आपको सिक्स सेशन तक सब कुछ तैयार करके आना है पहली प्रॉब्लम क्लास में। छह सेशन देखने हैं तुम्हें। तो जब अट्ठाईस सितंबर को हम मिलेंगे, यानी आज से अप्रोक्सीमेटली दस दिन बाद, आपको छह क्लासेस देख के आनी है। ये छह क्लासेस में जो चैप्टर्स हैं वो देखने हैं। हालांकि मैंने इलेवेंथ को आगे भी डाल दिया कि चलो किसी बच्चे का अगर नहीं हो पाए, क्योंकि अभी बच्चे आने वाले दो तीन दिन में ज्वाइन करेंगे, तो अगर तुम्हारा इलेवेंथ ना हो पाए कोई बात नहीं, हो जाए तो कर लेना। इलेवेंथ और ट्वेल्थ को फिर उसके बाद में हम लेंगे नेक्स्ट वाले सेशन में। Then comes nine, thirteen and cash flow, यानी कि चैप्टर नाइन, थर्टीन और कैश फ्लो, ये तीनों के तीनों आप करके आएंगे थर्ड प्रॉब्लम क्लास में, यानी किस दिन पे, फिफ्टींथ अक्टूबर पे।
ये इसलिए मैंने यहाँ डाल दिया। ये वाला जो पीपीटी है ये भी आपको मिल जाएगी, और इस पीपीटी को भी डाउनलोड करके तुम अपने नोट्स के लिए रख लेना कि भाई मुझे किस दिन पे प्रॉब्लम क्लास के लिए क्या प्रिपेयर करना है। इस कैलेंडर में किसी को कोई कंफ्यूजन है क्या बताओ? हम्म, एनी कंफ्यूजन एनीवन? समझ गए ना कि ये चैप्टर्स कैसे कवर करने हैं, ये तुम्हें कैसे सेशंस में मिलेगा। चैप्टर नंबर 8, 10, 14 लिखा हुआ है, यानी कि 8, 10, 14, 14 तो प्री रिकॉर्डेड में था, तो प्री रिकॉर्डेड में जाओ और 14 को वहाँ से डन करो। ठीक है, क्लियर एवरीवन? ये आपका फाइनल प्लान रहेगा। और एक डिस्क्लेमर मैं अपनी तरफ से दे देती हूँ, ये, ये क्या डिस्क्लेमर है? ये डिस्क्लेमर है भाई, रूटीन टेस्ट आप कभी भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। आपने जो भी टॉपिक कवर किया है पिछले प्रैक्टिस सेशन तक, वो रूटीन टेस्ट का सिलेबस है। सेक्शन सी टेस्ट 1 किससे रिलेटेड होगा? सिंगल एंटिटी से। सेक्शन सी टेस्ट 2 किससे रिलेटेड होगा? चैप्टर 22 से। सेक्शन सी किससे रिलेटेड होगा? कंसोलिडेशन से। और ये देख लो एक बार जरा भाई, फिर बोलोगे मैम आपने चीटिंग कर दी। आप सेक्शन सी के क्वेश्चंस एक्सेल पे करेंगे, हमें सबमिट कराएँगे, हम चेक नहीं करेंगे, लेकिन देखेंगे कि आपने इनको प्रैक्टिस किया है कि नहीं किया है, तभी तुम्हारे टेस्ट चेक करूँगी। तो ये तुम्हारे लिए पनिशमेंट है। I just need 15 section C questions. Section C के 50 से भी ज्यादा क्वेश्चंस हैं, सिर्फ 15 चाहिए मुझे एक्सेल पे, बाकी तुम रजिस्टर पे करते रहो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। So I would like to see these. फिर तुम्हारे सेक्शन सी इवैल्यूएट करूँगी। <laughs> मजा आएगा। Mock test paper 4 days time में टाइम फ्रेम लिख रही हूँ, 4 to 5 days is the time frame. Here in front of everyone I am announcing this, so please do not expect कि अगले दिन चेक होके मिलेगा, नहीं मिल पाएगा यार, मुझे तसल्ली नहीं होती जब तक मैं अपने आँखों से तुम लोगों के पेपर नहीं देख लूँगी। Even if my team is checking it, still I would like to see them. तो इतना टाइम मुझे चाहिएगा। देन 160 मार्क्स टेस्ट, ये मैंने आपको बता दिया। प्रैक्टिस सेशन में आपको वीडियोज ऑन रखनी है, इसका मैं कारण बता देती हूँ। आपको वीडियोज ऑन इसलिए रखनी है, आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हो नहीं कर रहे हो ये मैं स्क्रीन पे देखूँगी, मतलब तुम सामने ऐसे करके मुझे दिखाओगे कि हाँ मैम मेरी कॉपी ये रही, this is what you will show me, इसलिए वीडियोज ऑन रखनी है, ठीक है। उसके अलावा एक और चीज, ग्रुप मेंटर यहाँ पे एडेड नहीं है, but I am announcing that you are going to get a group mentor who will answer your queries 3 times a day, 3 times a day. पर एक चीज ध्यान रखना बच्चों, प्रॉब्लम स्पेसिफिक पूछना, मतलब इस क्वेश्चन में ये चीज नहीं आ रही, ऐसे पूछना। कई बच्चे क्या पूछते हैं, सेक्शन सी का क्वेश्चन है 3 पेज का, और वो पूछ रहे होते हैं कि प्लीज एक्सप्लेन दिस क्वेश्चन। बेटा पॉसिबल नहीं है वो व्हाट्सएप पे एक्सप्लेन करना, उसका पॉइंट बोलो किसमें फंसे हुए हो, सोल्यूशन की फोटो डाल दो साथ में कि ये अमाउंट कैसे आया मुझे समझ में नहीं आया, then we can solve the problem. लेकिन व्हाट्सएप पे अगर ये लिख रहे हो कि 2 पेज का क्वेश्चन नहीं समझ आया, <laughs> एक्सप्लेन कैसे करेंगे?
इसलिए तुम्हें प्रॉब्लम पूछते टाइम व्हाट्सएप पे एक स्किल यूज करनी है, टू द पॉइंट लिखने की। फिर भी जो प्रॉब्लम सॉर्ट नहीं होगी तो वो फिर अपन हर वीकेंड मिल रहे हैं ना, तब मैं देख लूँगी तुम्हारी सारी प्रॉब्लम्स। ठीक है, किसी को कहीं कोई कंफ्यूजन है बताओ, any confusion of any sort? ये मैंने कंप्लीट कर दिया, यहाँ पे तुम्हारा शेड्यूल आ गया and this is it, we are done with the orientation, all details covered. मैं कुछ भूली तो नहीं हूँ, कुछ तुम लोगों को पूछना है तो बता दो जल्दी से, इससे पहले कि एफएम वाला चालू हो जाए। Anything guys, anything?
Ma'am, by which date we should complete our syllabus once?
Fifteenth of November, and if early you can do that great. तो फिफ्टींथ ऑफ नवंबर तो लेट से लेट है, कोशिश करके उससे पहले कर लो, रिवीजन होने में आसानी होगी।
Oh,
ठीक है, अच्छा एक और चीज बच्चों, अगर मेरे से पढ़ना है तो मल्टीपल बुक्स नहीं पढ़नी है, नो बीपीपी इज नीडेड, क्योंकि तुम्हारे जितने भी टेस्ट है ना वो मैंने बीपीपी से ही बनाए हैं, इसलिए बीपीपी की जरूरत नहीं है।
okay. Yes.
तुम्हें सिर्फ कैप्लन उठानी है, कैप्लन ही कर लो, वो बहुत है। जो जो मैंने बोला, if you do that there is no chance that you fail in the exam. Imran is asking ma'am physical calculator allowed है? इमरान बिल्कुल अलाउड है, घबराने का नहीं, ठीक है। So I need to rush for my FM का ओरिएंटेशन। इसमें आई होप आप लोगों को कोई डाउट नहीं है, अगर है तो ये सेशन थोड़ी देर में यूट्यूब पे आ जाएगा, आप वहाँ भी पूछ सकते हो। उसके अलावा एक चीज बस मैं ये बोलूँगी, अगर मुझसे पढ़ना है ना तो कमर कस लेना बेटा, क्योंकि खिंचाई मैं खूब करती हूँ and I really do not care on this कि मैं बच्चे को डांट रही हूँ वो नाराज हो जाएगा और नेक्स्ट पेपर में मेरे से पढ़ने नहीं आएगा। तुम्हारा पास होना सबसे जरूरी है, that's the most crucial thing at this point of time. और मैंने कल के सेशन में बोला भी था, हमें जल्दी से जल्दी ACCA करनी है, तो ACCA करने के लिए मेहनत भी लगेगी, ताकि जब अपने जूनियर्स को बोलो तो तुम ये बोलो कि भाई ये डिग्री बहुत मेहनत से मिली है, यूँ ही नहीं मिली है एक रात पहले पढ़ के, ठीक है। So I want you all to say this to your juniors. अभी I would like to take your leave because then I need to rush for my FM का ओरिएंटेशन। कोई भी और डाउट है इसको यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में लिखना, और जो लोग ऑलरेडी क्लासेस में एडेड हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप पे डाल देना। Okay, I will see it and I will reply by tomorrow, क्योंकि आज तो रात के 9 बजे तक मेरे ओरिएंटेशन ही चलेंगे। ठीक है गाइज, चलिए just get going and start studying. Thank you so much and bye bye.